हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का To The Point में। आज का हमारा टॉपिक है World Trade Organization। हम जानने की कोशिश करेंगे कि WTO करता क्या है, इसके ऑब्जेक्टिव्स और एम्स क्या हैं और इसका सिग्निफिकेंस दुनिया के ट्रेड और कॉमर्स को लेकर कितना है, इन सभी चीज़ों के बारे में आज का हमारा ये वीडियो। सबसे पहले आइए जानने की कोशिश करते हैं कि WTO है क्या और इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है। देखिए, the World Trade Organization is an intergovernmental organisation. मैंने ऑलरेडी कई वीडियोस में इस वर्ड को इस्तेमाल भी किया है और आपको एक्सप्लेन भी किया हुआ है कि गवर्नमेंट जितने भी अलग-अलग देश भर के, जो अलग-अलग देशों के अलग-अलग गवर्नमेंट्स हैं, उनके बीच जो है ये एक, एक, एक ऑर्गेनाइजेशन की तरह काम करता है जो इन सभी को कनेक्ट करता है, इसीलिए इसे इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। देखिए, मैंने ऑलरेडी यूएन के बारे में कहते हुए ये कहा कि यूएन सॉवरेन बॉडी नहीं है, वो किसी भी तरीके के नेशनल, अ, सेटअप का या फिर नेशनल स्टैच्यूर का उसे बैकिंग नहीं है, लेकिन वो एक ऑर्गेनाइजेशन की तरह काम करता है जहां पर पूरे सरकारों को, पूरे दुनिया भर के जितने अलग-अलग सरकार हैं वहां पर आते हैं, डिस्कस करते हैं, प्लेटफॉर्म वगैरह उन्हें मिलता है डिस्कशन के लिए। तो उसी तरह WTO जो है वो एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है फॉर गवर्नमेंट्स, यानी कि दुनिया भर के अलग-अलग जो देश हैं उनके सरकारों को to negotiate global trade agreements and progressively liberalising trade, यानी कि जो ट्रेड एंड कॉमर्स होता है पूरी दुनिया का, जो कोई भी ग्लोबल ट्रेड वगैरह होता है, उन सभी के लिए किस तरीके के रूल्स एंड रेगुलेशंस होने चाहिए, इंपोर्ट एक्सपोर्ट्स के रूल्स एंड रेगुलेशंस किस तरीके से होने चाहिए, दोनों कंट्रीज़ के बीच जब ट्रेड होता है तो टर्म्स एंड कंडीशंस किस तरीके से होने चाहिए, लेन देन क्या होगा, एक्सचेंज करेंसी किस तरीके से होगी, एक्सचेंज रेट्स किस तरीके से होंगे, इन सभी इश्यूज़ के बारे में, और ख़ासकर ट्रेड को किस तरीके से हम प्रोग्रेसिवली लिबरलाइज करते हैं, खासकर जब हम एलपीजी के बारे में बात करते हैं, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, तब तो यहाँ पर जाहिर सी बात है कि ग्लोबलाइजेशन जो सबसे इंपॉर्टेंट इशू है, जो कि, अ, जो कि पूरी पूरी वर्ल्ड इकोनॉमी को एक मार्केट की तरह बनाने की कोशिश करता है, तो यहाँ पर चाहिए कि हम एक यूनिक सेट ऑफ और एक और एक uniform set of rules and regulations दें ताकि वर्ल्ड ट्रेड और कॉमर्स जो है वो फ्रीली मूव हो सके। तो WTO जो है एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है, अ, दुनिया भर के अलग-अलग देश की सरकारों को आने के लिए, नेगोशिएट करने के लिए और टर्म्स एंड कंडीशंस बनाने के लिए। The history of WTO begins with signing of General Agreement on Tariffs and Trade in 1947. Again ये भी सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद का ही एक रिजल्ट आप मान सकते हैं। ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस अगर आपको याद हो तो उसी तरीके से ये भी जो है इंटरनेशनल खासकर वेस्टर्न डोमिनेंस का ही है ये एक organisation, general agreement on tariff and trade, यानी कि जनरल अग्रीमेंट्स बनाए गए थे कि ट्रेड और टैरिफ को लेकर ग्लोबल इकोनॉमी में, खास जाहिर सी बात है कि ग्लोबल ट्रेड और कॉमर्स में लेन देन किस तरह होगा, टर्म्स एंड कंडीशंस क्या होंगे। तो गैट जो है वो बहुत ही डोमिनेट था WTO से पहले।
From 1948 to 1994, General Agreement on Tariffs and Trade provided the rules for bulk of world trade and presided over periods that saw some of the highest growth rates in the international trade. जाहिर सी बात है कि यही वो टाइम फ्रेम था जब पूरे वेस्टर्न वर्ल्ड में इंडस्ट्रियलाइजेशन के जो फ्रूट्स थे वो रीप किए जा रहे थे। पूरे दुनिया भर में भी कई थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ जो थे वो फ्री हो चुके थे कॉलोनियलाइजेशन से, वो भी इकोनॉमी के पॉजिटिव ग्रोथ रेट पर थे। तो गैट जो था वो बहुत ही अच्छा रूल एंड रेगुलेशन दे रहा था, लेकिन अब हद से ज़्यादा जो थे वो ट्रांजैक्शंस बढ़ रहे थे। तो जाहिर सी बात थी कि एक स्ट्रॉन्ग हमें चाहिए था कि एक फ्रेमवर्क, स्ट्रॉन्ग ऑर्गेनाइजेशन की ज़रूरत थी। तो इसीलिए जो है हमने डब्ल्यू टी ओ का एस्टेब्लिशमेंट किया हुआ है। Currently the World Trade Organization, तो जाहिर सी बात है आपको पता होगा कि गैट का सक्सेसर जो है वो डब्ल्यू टी ओ है। तो करंटली WTO हैज़ 164 मेंबर्स, तो 164 अलग-अलग नेशंस जो है वो उन्होंने इसमें अपनी मेंबरशिप ली हुई है। The WTO operates a system of trade rules that apply to all it members. तो यूनिफॉर्म रूल्स की जब हम बात करते हैं तो जितने भी ट्रेड और commerce related rules and regulations बनाए जाएंगे, टैरिफ रिलेटेड हो या फिर ट्रेड रिलेटेड हो, कॉमर्स रिलेटेड हो, एक्सचेंज रेट रिलेटेड हो, वो सभी डब्ल्यू टी ओ के रूल्स एंड रेगुलेशंस यहाँ पर अप्लाई होंगे as far as exports and imports are concern. Even to maximum extent जो डोमेस्टिक प्रोडक्शन भी होता है, जो आपका डोमेस्टिक जो डिमांड और सप्लाई भी होता है, वो भी कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस होती है इन द डब्ल्यू टी ओ के रूल्स एंड रेगुलेशन से, क्योंकि जाहिर सी बात है कि डोमेस्टिकली प्रोड्यूस जो केयर करेंगे वही तो एक्सपोर्ट करेंगे, और जब एक्सपोर्ट की जब बात करेंगे तो सिन पर डब्ल्यू टी ओ ऑटोमेटिकली आ ही जाता है। The World Trade Organization is also a place for member governments to settle their trade disputes. जो कोई भी दो कंट्रीज़ के बीच में ट्रेड रिलेटेड कोई भी डिस्प्यूट्स हो जाते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट रिलेटेड, वो डब्ल्यू टी ओ के पास जा सकते हैं उसके रेजोल्यूशन के लिए, अपने उस डिस्प्यूट को सेटल करने के लिए। It is located in Geneva, Switzerland. बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम्स में पूछा जा सकता है कि इसका लोकेशन कहाँ पर है। ये जेनीवा स्विट्जरलैंड में है। It was established on 1st January 1995 and its official languages are English, French and Spanish. तो यही जेनीवा स्विट्जरलैंड है जहाँ पर हम वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम भी देखते हैं। हर साल जो है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का कॉन्फ्रेंस वहाँ पर चलता है। तो जाहिर सी बात है बड़े-बड़े बिजनेस टाइकून्स वहाँ पर आते हैं, इकोनॉमी रिलेटेड अच्छे खासे डिस्कशंस वहाँ पर होते हैं, वर्ल्ड लीडर्स भी जाते हैं। तो इस तरीके से जेनीवा में ही हमें डब्ल्यू टी ओ देखने को मिलता है। और आखिर में भाई ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं डब्ल्यू टी ओ के, हमने ऑलरेडी देखा कि ट्रेड रिलेटेड है, कॉमर्स रिलेटेड है। क्या बस पैसा कमाना ही या फिर पैसे का लेन देन ही जो है वो डब्ल्यू टी ओ का रीज़न है? तो आंसर बिल्कुल नहीं है। It is actually to raise the standards of living. देखिए इंटरनेशनल बॉडी जो कोई भी हो, यूएन हो या फिर डब्ल्यू टी ओ हो या फिर डब्ल्यू एच ओ हो या फिर F A O food agricultural organisation हो, ये सभी कहीं ना कहीं ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए हैं।
जो कोई भी अनडेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो चाहते हैं कि उन्हें डेवलप्ड बने जाए। जहाँ कहीं भी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कम है, ये ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस चाहते हैं कि उस कंट्रीज़ में स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़े ताकि सभी ह्यूमंस को इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाए डेवलप होने के लिए और सभी कंट्रीज़ को इक्वल डेवलपमेंट मिला जाए। जिस तरीके से हमने सेवनटीन एटीन सेंचुरी में कॉलोनियलिज्म देखा, अब इन्वेजन्स वगैरह देखे और मेडिवल एंशिएंट जो जिस तरीके से प्रॉब्लमेटिक जिस तरीके से हमने देखा कि बस एक रीजन बढ़ रहा है दूसरा नहीं बढ़ रहा है, ग्रॉस सोशो इकोनॉमिक इनजस्टिस जो हो रही हैं उसे ये ख़त्म करना चाहते हैं। तो सबसे पहली बात स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग्स को जो है वो रेस करना चाहते हैं। दूसरा इंश्योर फुल एम्प्लॉयमेंट। बिल्कुल आ, सरकारी नौकरी हो या फिर प्राइवेट नौकरी हो, कहीं ना कहीं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली वो ट्रेड से ही रिलेटेड होती है, लेन देन से ही रिलेटेड होती है। तो फुल एम्प्लॉयमेंट भी वो इंश्योर करना चाहते हैं पूरी दुनिया भर में। माइग्रेंट्स का इशू भी सॉल्व होगा, एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेंगी। Ensure a large and steadily growing volume of real income and effective demand. लोगों तक जो असली इनकम जाती है, इन्फ्लेशन के बाद जो जो डिस्पोजेबल इनकम उनके हाथ में मिलती है कि जो चीज़ वो एक्सपेंडिचर में कर सकते हैं, जितना उन्हें लग रहा है, जितना उन्हें मिल रहा है, उसका वॉल्यूम स्टेडीली इंक्रीज़ करना चाहते हैं और डिमांड जो है लोगों का इफेक्टिवली बढ़ाना चाहते हैं। और लोगों का डिमांड तभी बढ़ेगा प्रोडक्ट्स के लिए जब उनके पास रियल इनकम सही तौर पर एक पॉजिटिव ग्रोथ ट्रैक में बढ़ेगी। तो Expand the production of and trade in goods and services while allowing for the optimal use of world resources in accordance with the objective of sustainable development. मैंने ऑलरेडी एक वीडियो किया हुआ है सस्टेनेबल डेवलपमेंट में, मैं आपसे रिकमेंड करूंगा कि आप जाकर वो देखें। बस यही कॉन्सेप्ट है कि make use of today's resources in such a way that tomorrow's generation are not adversely affected. जो कोई भी हमें आज मिल रहा है, जो कुछ भी हमें मिल रहा है नेचर से हो या फिर कोई दूसरी चीज़ जो हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसे सस्टेनेबल वे में करना चाहिए ताकि फ्यूचर पर किसी भी तरीके का एडवर्स इफेक्ट ना हो। ये थी चंद बातें आपको जाननी थी World Trade Organization के बारे में। Thank you for watching my video.